नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel Study With Dhananjay Mishra पर। दोस्तों, इस वीडियो में बीपीएससी द्वारा चयनित जो शिक्षक हैं उनकी स्टार्टिंग सैलरी क्या रहने वाली है, बिल्कुल Salary Slip के माध्यम से और प्रूफ के साथ मैं आपके सामने इस वीडियो को प्रस्तुत कर रहा हूं, क्योंकि अभी कुछ दिन बाद आप भी शिक्षक बनने वाले हैं तो सबके मन में जिज्ञासा है और काफ़ी लोग पूछ भी रहे थे कि सर कितना सैलरी मिलता है। तो Salary Slip के माध्यम से ही मैं बिल्कुल स्पष्ट कर देता हूँ कि किस किस मद पे कितना आपको मिलता है और कितना ग्रास सैलरी होता है, कितना डिडक्शन के बाद मिलता है। इससे पहले अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को अवश्य सब्सक्राइब कर लीजिएगा तथा बेल आइकन को अवश्य दबा लीजिएगा। तो आइए अविलंब चर्चा को प्रारंभ करते हैं। तो देखिए, यहाँ पर एक Salary Slip है जो कि बीपीएससी द्वारा चयनित शिक्षक हैं उन्हीं का है, और गोपनीयता को बरकरार रखने के लिए उनका जो भी पर्सनल डिटेल है उसको हमने हाइड कर दिया है। तो अब यहाँ पर आप अवलोकन कर सकते हैं कि कितना आपको सैलरी मिलता है। तो देखिए, दिखा रहे हैं आपको यहाँ पर। देखिए, आप देख रहे हैं कि डे ऑफ मंथ इकतीस दिन, ये पिछले मंथ का जो है कि है अगस्त का। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये जूनियर का Salary Slip है, जो सिक्स टू एट में शिक्षक हैं उनका ये Salary Slip है और बेसिक पे उनका अट्ठाईस हज़ार है। उसके बाद जो है कि डीए उनको चौदह हज़ार मिल रहा है और एचआरए चौदह सौ रुपया मिल रहा है और मेडिकल अलाउंसेज उनको एक हज़ार रुपये मिल रहा है। टोटल अगर देखा जाए तो उनका जो बन रहा है चौवालीस हज़ार चार सौ रुपया, जो ग्रास सैलरी उनकी बन रही है चौवालीस हज़ार चार सौ। अब बात करते हैं डिडक्शन का, तो एनपीएस उनका बयालीस सौ रुपया कट रहा है और GIS, GIS state government employees का जो है कि तीस रुपया कट रहा है। तो इस तरह से जो है कि टोटल बयालीस सौ तीस रुपये का डिडक्शन हो रहा है। और सब कुछ कटने के बाद अगर नेट पे की बात की जाए तो चालीस हज़ार एक सौ सत्तर रुपये अकाउंट में क्रेडिट हो रहा है, ये जो कि स्टार्टिंग सैलरी है। तो हमने बता दिया कि चौवालीस हज़ार चार सौ जो सिक्स टू एट में चयनित अभ्यर्थी हैं उनको ग्रास सैलरी के रूप में मिलने वाला है और डिडक्शन के बाद जो है कि एनपीएस और जीआईएस कटने के बाद चालीस हज़ार एक सौ सत्तर रुपये आपको क्रेडिट होने वाले हैं अकाउंट में। ये जो है कि थोड़ा सा लोकेशन पर भी निर्भर करता है, जो एचआरए है ये घट बढ़ सकता है, अगर ग्रामीण क्षेत्र में है तो कम मिलेगा, शहरी क्षेत्र में है तो ज़्यादा मिलेगा, लेकिन ये मान के चलिए कि इसी के आसपास आपका जो है कि दो चार सौ का अंतर आएगा। ऐसे ही आप हमारे साथ बने रहिए नए नए जानकारी के लिए। बहुत बहुत धन्यवाद।